हाय, सो आज की इस वीडियो में सीखेंगे hikvision आईपी कैमरे में motion detection कैसे इनेबल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन वाला बेल जरूर दबाइए। तो यहाँ पे हमारा आईपी कैमरा चल रहा है कनेक्ट एप्लीकेशन पे, सिंगल आईपी कैमरा है। तो हमें सबसे पहले तो कॉर्नर पे थ्री डॉट पे क्लिक करना पड़ेगा, सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे इंटेलिजेंट डिटेक्शन में जाना है और उसके बाद फिर यहाँ पे motion detection इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है डिटेक्शन एरिया, और जो एरिया आपको डिटेक्ट करना है कि वहाँ पे कोई अगर एक्टिविटी हो तो आपके पास मैसेज आ जाए, तो उसको हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो फटाफट हम यहाँ पे एरिया को ड्रॉ कर लेंगे। सो दोस्तों, अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है और हम बैक जाएंगे और इसका जो है सेंसिटिविटी जो है आप यहाँ पे हाई लो कर सकते हैं, तो हम मीडियम में रखेंगे और ओके कर देंगे। तो कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीटेड हो चुका है। हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पे जो इवेंट्स रिपोर्ट होती है, रिपोर्ट इवेंट, इसको इनेबल कर देंगे और यहाँ पे टिक कर लेंगे receive event but not push notification. आपको receive and push event notification वाले पे टिक करना है। और फिर हम यहाँ पर फिर से जाएंगे मेन स्क्रीन पे। तो मेन स्क्रीन पे आ चुके हैं, कैमरा हमारा लाइव चल रहा है और अगर हम कैमरे के सामने आते हैं तो हमारे पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। हम क्लिक करेंगे नोटिफिकेशन पे, डिटेक्शन alarm करके आ गया है, motion detection alarm. तो यहाँ पे जो पिक्चर है वो आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पिक्चर है आ चुकी है। तो motion detection ऐसे ही काम करेगा। अगर कोई एक्टिविटी होती है तो आपके पास उसी समय एक मैसेज पॉपअप हो जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।